नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अंकित और आप देख रहे हैं the GS platform YouTube channel. तो देखिए, आज आपके लिए सामाजिक विषय से संबंधित 20 महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पर कवर करने का मैंने काम किया है, जो कि इतिहास से संबंधित हैं, जो कि आगे आने वाली इस एग्ज़ाम में आ सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँगा, आप हमारे चैनल को इस तरह सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आपको नई वीडियो इसी तरह की मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्न है बीस। तो चलिए देखते हैं, पहला प्रश्न है, मंगल पांडे कहाँ के विद्रोह से जुड़े हुए थे? तो इसका आंसर है बैरकपुर। आपको पता ही है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो थी उसका सूत्रपात पश्चिम बंगाल से ही हुआ था, जहाँ पर बैरकपुर में मंगल पांडे ने अपने दो सीनियर्स ऑफिसर्स को गोली मार दी थी। तो वहाँ से इस विद्रोह की चिंगारी उठी थी और उसका सीधा सीधा कारण ये भी था कि जो नई इनफील्ड राइफल्स यूज हो रही थी उनमें गाय और सुअर की चर्बी युक्त कारतूसों के प्रयोग की अफवाह जो फैली हुई थी उसका ये कारण था। तो पहला प्रश्न आपका कंप्लीट हुआ। दूसरा देखिए, रामचंद्र पांडुरंग किसका वास्तविक नाम था? तो इसका आंसर है तात्या टोपे। तात्या टोपे का जो है वास्तविक नाम था। तो ध्यान रखेंगे, ये भी अठारह सत्तावन की क्रांति से जुड़े हुए एक बहुत ही प्रसिद्ध नेता थे। तीसरा देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ और कब हुआ? तो इसका देखिए अठारह सौ पचासी में अधिवेशन हुआ पहला मुंबई में। मुंबई में इसका जो है पहला अधिवेशन हुआ। तो ध्यान रखेंगे, इसकी स्थापना ए ओ ह्यूम एक सेवानिवृत्त अंग्रेज अधिकारी ने की थी। तो ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आ सकता है। आगे देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत के वायसराय कौन थे? तो लॉर्ड डफरिन। लॉर्ड डफरिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत के वायसराय थे। तो पांचवा प्रश्न देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन सन अठारह सौ छियासी में इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो इसकी अध्यक्षता देखिए की थी दादा भाई नौरोजी ने। दादा भाई नौरोजी को भारत का वयोवृद्ध पुरुष कहा जाता है और इन्होंने poverty and the un British rule of India नामक एक प्रसिद्ध पुस्तक भी लिखी थी। तो अच्छा प्रश्न है ये भी। तीसरा छठवां देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्षा कौन थी? यानी कि पूरे कांग्रेस के जितने भी अधिवेशन हुए उनमें पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? तो ये एनी बेसेंट। एनी बेसेंट के बारे में बताना चाहूँगा कि इन्होंने होम रूल लीग आंदोलन सन 1916 में शुरू किया था और उन्होंने न्यू इंडिया तथा कॉमनवेल्थ नामक दो समाचार पत्र भी निकाले थे। तो ये आपका छठवां प्रश्न कंप्लीट हुआ। सातवां देखिए, असहयोग आंदोलन का प्रारंभ किया गया। तो सन 1920 में असहयोग आंदोलन शुरू किया गया था। बाद में सन 1922 में चौरा चौरी की जो घटना हुई थी उसके बाद असहयोग आंदोलन को गांधी जी ने वापस भी ले लिया था। तो आठवां प्रश्न देखिए, कौन देशबंधु के नाम से प्रसिद्ध हैं? देशबंधु किसे कहते हैं? तो इनका नाम है चितरंजन दास। सी आर दास भी कहते हैं, चितरंजन दास कहते हैं, इनको देशबंधु के नाम से बोला जाता है। और इनके बारे में बताना चाहूँगा कि इन्होंने सन 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। स्वराज पार्टी की स्थापना में चितरंजन दास का एक महत्वपूर्ण योगदान था, जिसमें मोतीलाल नेहरू भी शामिल थे। आगे देखते हैं, नवा प्रश्न है, पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव कांग्रेस ने किस वर्ष पारित किया? तो 31 दिसंबर सन उन्नीस सौ उनतीस को कांग्रेस की मीटिंग में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया और इस अधिवेशन की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी और ये अधिवेशन आपका लाहौर में होता है। तो नौवां प्रश्न आप काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर प्रयास यही किया गया था कि अच्छे से अच्छे प्रश्न यहाँ पर इस वीडियो में कवर किए जाएँ। तो दसवां देखिए, लाल कुर्ती आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? तो ये थे खान अब्दुल गफ्फार खान। खान अब्दुल गफ्फार खान लाल कुर्ती आंदोलन के प्रमुख नेता थे। ग्यारहवां प्रश्न है, उस भारतीय का नाम बताइए जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। तो इसका देखिए आंसर है डॉक्टर बी आर अंबेडकर, यानी भीमराव अंबेडकर ने तीन गोलमेज सम्मेलन जो लंदन में आयोजित हुए थे उनमें तीनों में भाग लिया था। एक और आंसर है सर तेज बहादुर सप्रू, ये भी ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया, लेकिन अधिकतर आंसर आपका डॉक्टर बी आर अंबेडकर रहता है, लेकिन वो भी आंसर आपका सही है। बारहवां प्रश्न है, सांप्रदायिक अधिनिर्णय किसने घोषित किया या सांप्रदायिक अधिनियम किसने घोषित किया? तो इसमें क्या था कि दलितों को भी पृथक निर्वाचन देने की बात कही गई थी। तो ये देखिए रैमजी मैकडोनाल्ड जो ब्रिटेन के उस टाइम प्रधानमंत्री थे 1932 में, उन्होंने सांप्रदायिक निर्वाचन का अधिनियम दिया था। तो ये आपका बारहवां प्रश्न कंप्लीट हुआ। तेरहवां देखिए, मुक्ति दिवस कब मनाया गया? 22 दिसंबर सन उन्नीस सौ उनतालीस को मुक्ति दिवस मनाया गया। जैसा कि आपको पता ही है कि सन उन्नीस सौ सैंतीस में चुनाव हुए थे जिसमें कांग्रेस की सरकार बनी थी, पाँच राज्यों में उनकी पूर्ण बहुमत की सरकार थी। तो प्रथम विश्व युद्ध में कांग्रेस की बिना अनुमति के भारत को जब शामिल कर लिया गया तो बाईस अक्टूबर को पूरी कांग्रेस ने हर जगह से इस्तीफा दे दिया। तो इससे खुश होकर मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस 22 दिसंबर सन उन्नीस सौ उनतालीस को मनाया था। तो तेरहवां प्रश्न आपका कंप्लीट है। चौदहवां देखिए, मुसलमानों के पृथक राज्य का नाम पाकिस्तान किसने रखा या किसने लिया? तो चौधरी रहमत अली एक कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी इंग्लैंड में एक छात्र थे, तो उन्होंने ही सबसे पहले पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किया था। हालाँकि उन्होंने ये चीज़ तब नहीं कही थी कि पाकिस्तान बिल्कुल अलग राष्ट्र ही हो, उन्होंने उनका उद्देश्य यह था कि केवल पाकिस्तान एक ऐसा राज्य होना चाहिए जहाँ पर मुसलमानों के हकों का ध्यान रखा जाए। तो फिलहाल में आपका आंसर ये है कि पाकिस्तान शब्द किसने प्रयोग किया? चौधरी। यहाँ पे चौधरी नहीं है, यहाँ पे चौधरी बोलेंगे, आप इसको सही कर लेंगे, चौधरी रहमत अली। तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। पंद्रहवां देखिए, केसरी पत्र को किसने लिखा था या केसरी पत्र किसने निकाला था? तो इसका आंसर है बाल गंगाधर तिलक ने। बाल गंगाधर तिलक भारत के महान पत्रकार थे उस समय के और क्रांतिकारी भी रहे, ठीक है। तो और ये गरम दल के प्रमुख नेता थे, लाल बाल पाल में से केसरी पत्र इन्होंने निकाला है, ठीक है, केसरी और मराठा। और इन्होंने होम रूल लीग आंदोलन भी सन 1916 में अपने अपना बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। सोलहवां है, वंदे मातरम किसकी शब्द रचना है? वंदे मातरम को मतलब किसने लिखा है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने वंदे मातरम को लिखा है।
आगे देखिए, पूना पैक्ट किसके मध्य हुआ था? अभी मैंने पिछले क्वेश्चन, एक बार क्वेश्चन अभी आया था उसमें कि सांप्रदायिक अधिनियम यानी जो कम्युनल अवार्ड है वो किसने दिया था? तो मैक रैमजी मैकडोनाल्ड ने दिया था। तो उसी परिप्रेक्ष्य में फिर गांधी और अंबेडकर के बीच समझौता होता है सन 1932 में, जिसमें पृथक निर्वाचन को फिर अस्वीकार कर दिया जाता है और दलित की, दलितों की जो सीटें हैं वो बढ़ा दी जाती हैं। तो यही एक पूना पैक्ट था, गांधी जी तथा अंबेडकर बीच सन 1932 में हुआ था। तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूना पैक्ट किन के मध्य हुआ था? तो गांधी जी और अंबेडकर के बीच। नेक्स्ट है, किस योजना को तीन जून योजना कहते हैं? माउंटबेटन योजना। तो देखिए, जब भारत का विभाजन का समय आ गया था तो तीन जून सन उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन ने, जो उस समय के भारत के गवर्नर जनरल यानी वायसराय थे, तो उन्होंने तीन जून योजना प्रस्तुत की थी, जिसमें कहा गया था कि भारत का विभाजन अब अपरिहार्य है, भारत का विभाजन किए ही इसको स्वतंत्र किया जा सकता है। तो उसमें काफ़ी चीज़ें दी गई थी, उस उन, उन नियमों के समूह को तीन जून योजना कहते हैं और उसी को माउंटबेटन योजना भी कहते हैं। तो अठारहवां प्रश्न आपका कंप्लीट हुआ। उन्नीसवां प्रश्न है, बंग भंग के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? तो जैसा कि आपको पता है कि सन 1905 में लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन कर दिया था, तो जिससे कि हिंदू मुस्लिम एकता को काफ़ी वहाँ पर प्रभावित हुई थी और उस वजह से वहाँ पर स्वदेशी आंदोलन शुरू हो गया था। बाद में सन 1911 में दिल्ली दरबार में बंग भंग आंदोलन की फलस्वरूप जो बंगाल का निर्माण अलग अलग कर दिया गया था, उसको फिर ख़त्म कर दिया गया था। तो उन्नीसवें कम प्रश्न का बस यही उत्तर है कि बंग भंग के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ? स्वदेशी आंदोलन। और आज भी, आज की वीडियो का अंतिम प्रश्न है, कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन है? तो सरोजिनी नायडू। तो अभी एक प्रश्न आया था का, कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष, तो वे सरोजिनी, वो एनी बेसेंट थी, लेकिन यहाँ पे भारतीय शब्द लगा हुआ था, यानी कि भारत की ऐसी कौन सी महिला है जो कांग्रेस की अध्यक्ष रही हैं, तो इसका आंसर है सरोजिनी नायडू। तो देखिए ये रहे 20 क्वेश्चन इतिहास से रिलेटेड, सामाजिक अध्ययन से रिलेटेड जो कि थे। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगा। तो कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।